हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल में आज हम इस वीडियो में बर्गत की पेड़ पर दस लाइंग का निबन पढ़ेंगे तो वीडियो सुरू करते हैं लाइन नमबर एक बर्गत का पेड़ बहुत ही विसाल होता है लाइन नमबर दो भारत में बर्गत की पूजा की जाती है लाइन नमबर तीन बर्गत के तने बहुत ही मजबूत और मोटे होते हैं लाइन नमबर चार बर्गत के तनों से जड़ें हवा में लटकती है लाइन नमबर पांच यह जड़ें हवा से होते हुए सीधे धरती में गड़ जाते हैं लाइन नमबर चार पी पांच के पेड़ की तरह इनके बीज भी बहुत ही छोटे आकार के होते हैं लाइन नमबर साथ बरगत के फल में बहुत से बीज भरे होते हैं कि अबरे होते हैं लाइन नमबर आठ इस पेड़ के बीच आकार में छोटे होते हैं परन्तु या बड़े होकर विसाल बिरिच बन जाते हैं लाइन नमबर नो बरगत के पेड़ कई वरसों तक खड़े रहते हैं लाइन नमबर दस बरगत के तनू को तोड़ने पर एक दूद जैसा तरल निकलता है जिसे लैक्टस अमल कहते हैं धन्यवाद अमल कहते हैं जिसे लाइन नमबर दसे जिसे लाइन, यह रहते हैं झाल कहते हैं झाल झाल